नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल जीके फैक्ट्री के अंदर। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर आज 8 सितंबर 2021 से संबंधित current affairs के क्वेश्चन लेकर आया हूं, जो कि प्रत्येक एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहना। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल पर आप न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए और वहाँ से आपको लिंक मिल जाएगी जहाँ पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। और टेलीग्राम चैनल की लिंक है ये डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन हो जाएगा, भारत और किस देश की नौसेना अभ्यास है ओसेनडेक्स चौथे संस्करण का आयोजित किया गया? तो भारत और ऑस्ट्रेलिया की नौसेना के बीच में है ओसेनडेक्स जो नौसेना युद्ध अभ्यास है वो आयोजित किया गया। इस सप्ताह उत्तरी क्षेत्र रॉयल ऑस्ट्रेलियाई नौसेना और भारतीय नौसेना के बीच द्विवार्षिक ओसेनडेक्स समुद्री युद्ध अभ्यास की मेजबानी करेगा। ओसेनडेक्स 21 भारतीय नौसेनाओं को एक स्थिर और सुरक्षित इंडो पैसिफिक क्षेत्र के समर्थन में संयुक्त रक्षा क्षमताओं को मजबूत करने का अवसर प्रदान करता है। और बात करें ऑस्ट्रेलिया की, तो ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री कौन है? ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री है वो स्कॉट मॉरिसन हो जाएंगे। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी, तो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा हो जाएगी। ऑस्ट्रेलिया की मुद्रा की बात करें ऑस्ट्रेलियाई डॉलर हो जाएगी। तो हाल ही में बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास ब्राइट स्टार का आयोजन है वो किस देश के अंदर किया जाएगा? तो ब्राइट स्टार का आयोजन है वो मिस्र के अंदर किया जाएगा, क्योंकि बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास है। डस्टलिक युद्ध अभ्यास किन दो देशों के बीच आयोजित होता है? तो डस्टलिक युद्ध अभ्यास है भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में आयोजित होता है। कौन सा? डस्टलिक युद्ध अभ्यास हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस अभिनेत्री द्वारा लिखी गई किताब बैक टू द रूट्स का अनावरण किया गया? तो बैक टू द रूट्स का अनावरण है ये तमन्ना भाटिया के द्वारा लिखी गई पुस्तक हो जाएगी। कि बॉलीवुड जो एक्ट्रेस है तमन्ना भाटिया ने अपनी किताब back to the roots launch की, जिसे उन्होंने celebrity lifestyle coach Luke Coutinho के साथ लिखी है। और अगले क्वेश्चन हो जाएगा कि द प्रेगनेंसी बाइबिल पुस्तक के लेखक कौन है? तो द प्रेगनेंसी बाइबिल पुस्तक के लेखक से करीना कपूर खान हो जाएगा। सच कहूँ तो पुस्तक के लेखिका है नीना गुप्ता। सच कहूँ तो नीना गुप्ता हो जाएगा। और वुहान डायरी के लेखक है फांग फांग। वुहान डायरी के लेखक फांग फांग हो जाएंगे। मास्टरमाइंड पुस्तक विश्वनाथ आनंद हो जाएगा। The test of my life पुस्तक किस क्रिकेटर की है? तो the test of my life पुस्तक है ये युवराज सिंह की हो जाएगी। और अगला क्वेश्चन है कि किस आईआईटी संस्थान द्वारा भारत का पहला जैव ईंट आधारित भवन स्थापित किया गया है? तो ये भारत का पहला जैव आधारित भारत का पहला जो है जैव ईंट आधारित भवन स्थापित किया गया है वो आईआईटी हैदराबाद के द्वारा स्थापित किया गया है। कि कृषि कचरे से जैव ईंटों से बनी भारत की पहली इमारत का उद्घाटन आईआईटी हैदराबाद में किया गया है। ये भवन धातु के ढांचे द्वारा समर्थित।
जैव ईंटों से बना है। गर्मी को कम करने के लिए छत को पीवीसी सीट के ऊपर बायो ईंट से भी बनाया गया है। ये सामग्री, ताकत और बहुमुखी प्रतिभा को प्रदर्शित करने के लिए bold unique idea lead development project का हिस्सा है। और हाल ही में किस भारतीय आईआईटी संस्थान ने भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेज हाउस बनाया है? तो भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेज हाउस है ये आईआईटी मद्रास के द्वारा बनाया गया है। भारत का पहला three D printage house. Nyobolt Bharat का पहला स्वदेशी मोटर चालित व्हील चेयर वाहन बनाया गया है। तो यह न्यू बोल्ट है भारत का पहला जो स्वदेशी मोटर चालित व्हील चेयर है ये आईआईटी मद्रास के द्वारा बनाया गया है। और गाय के गोबर से बने प्राकृतिक पेंट की पहली यूनिट कहाँ शुरू की गई है? तो गाय के गोबर से बने प्राकृतिक पेंट की पहली यूनिट है ये जयपुर के अंदर शुरू की गई है। और किस आईआईटी द्वारा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म ई सोर्स की शुरुआत की गई है? तो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म ई सोर्स की शुरुआत है वो आईआईटी मद्रास के द्वारा शुरू की गई है। और चौथा क्वेश्चन हो जाएगा कि किस बैंक ने रानी रामपाल और स्मृति मंधाना को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो रानी रामपाल और स्मृति मंधाना को इक्विटास बैंक ने जो अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक ने महिला हॉकी खिलाड़ी रानी रामपाल और क्रिकेटर स्मृति मंधाना को कंपनी का ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया है। इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? तो इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक ई ई जिसका मुख्यालय चेन्नई के अंदर हो जाएगा और ई एस एफ बी के एमडी और सीईओ वासुदेवन पीएन हो जाएगा। पंजाब नेशनल बैंक की बात करें तो पंजाब नेशनल बैंक के ब्रांड एम्बेसडर है विराट कोहली हो जाएंगे। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के ब्रांड एम्बेसडर पीवी सिंधु हो जाएगी। ठीक है, अगला क्वेश्चन हो जाएगा कि हाल ही में किस रेलवे स्टेशन को ई राइट स्टेशन प्रमाण पत्र में शामिल किया है? तो ई राइट स्टेशन प्रमाण पत्र के अंदर चंडीगढ़ रेलवे स्टेशन को शामिल किया गया है। अधिकारियों ने गुरुवार को कहा कि चंडीगढ़ रेलवे स्टेशन को भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण द्वारा यात्रियों को उच्च गुणवत्ता पौष्टिक भोजन प्रदान करने के लिए पाँच सितारा ईट राइट स्टेशन प्रमाणिक प्रमाणीकरण से सम्मानित किया गया है। किसको? चंडीगढ़ रेलवे स्टेशन हो जाएगा। और भारत का पहला ई राइट स्टेशन कौन सा है? तो भारत का पहला ई राइट स्टेशन मुंबई सेंट्रल हो जाएगा। भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण की स्थापना, तो भारतीय खाद्य सुरक्षा मानक प्राधिकरण की स्थापना है ये अगस्त 2011 के अंदर होती है। भारतीय खाद्य सुरक्षा मानक प्राधिकरण के अध्यक्ष है रीता तेवतिया हो जाएगी। और भारत का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कौन सा है? तो भारत का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म गोरखपुर जो कि उत्तर प्रदेश हो जाएगा। हाल ही में भारत के रेलवे मानचित्र में प्रवेश करने वाला राज्य बना है तो भारतीय रेलवे मानचित्र में प्रवेश करने वाला राज्य मणिपुर हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है कि भारत का पहला डुगोंग संरक्षण रिजर्व किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो भारत का पहला डुगोंग संरक्षण जो रिजर्व है ये तमिलनाडु के अंदर स्थापित किया जाएगा।
तमिलनाडु राज्य सरकार ने पाक खाड़ी के उत्तरी भाग में भारत का पहला डंगोंग संरक्षण स्थापित करने की घोषणा की है और डुंगोंग को आमतौर पर समुद्री गाय के रूप में जाना जाता है। भारतीय वन्यजीव संस्थान के अनुमान के अनुसार जंगल में केवल ढाई सौ, दो सौ से ढाई सौ डुंगोंग बसे हैं, जिनमें से डेढ़ सौ तमिलनाडु में पाक की खाड़ी और मन्नार की खाड़ी के अंदर पाए जाते हैं। यह अभ्यारण्य आदिराम पट्टिनम से अमापट्टिनम तक पाक खाड़ी के उत्तरी भाग में फैला होगा। रिजर्व 500 वर्ग किलोमीटर से अधिक क्षेत्र को कवर करेगा। समुद्री जीव विज्ञान और संरक्षणवादियों ने लंबे समय से एक रिजर्व की मांग की, क्योंकि भारतीय जल में डुंगोंग की आबादी, जिसे समुद्री गायों के रूप में जाना जाता है, खतरनाक स्तर तक गिर रही है। तमिलनाडु की बात करें तो तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन हो जाएंगे। तमिलनाडु के राज्यपाल है वो बनवारी लाल पुरोहित हो जाएंगे। और तमिलनाडु के राज्य नृत्य है भरतनाट्यम तमिलनाडु का हो जाएगा। और तमिलनाडु के समुद्री तट को क्या कहा जाता है? तमिलनाडु के समुद्री तट को है वो कोरोमंडल तट कहा जाता है। कलपक्कम कुडनकुलम परमाणु संयंत्र है, ये कहाँ पर है? तमिलनाडु के अंदर हो जाएंगे कलपक्कम और कुडनकुलम परमाणु संयंत्र। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के पूर्व फुटबॉलर जीन पियरे का जीन पियरे एडम्स का निधन हो गया है? तो ये फ्रांस के पूर्व खिलाड़ी थे जीन पियरे एडम्स। हाल ही में उनतालीस साल से कोमा में चल रहे फ्रांस के पूर्व फुटबॉलर जीन पियरे एडम्स का निधन हो गया। उन्नीस सौ बयासी में एडम्स अपनी नियमित घुटनों की सर्जरी के दौरान एक चिकित्सीय गलती के कारण कोमा में चले गए थे। उन्होंने उन्नीस सौ बहत्तर से तक फ्रांस की राष्ट्रीय फुटबॉल टीम के लिए कुल 22 मैच खेले। क्लब स्तर Adams Paris Saint Germain Nimes और नीस के लिए एक डिफेंडर के रूप में खेले। हाल ही में यूरो कप 2021 वो किसने जीता है? तो हाल ही के अंदर यूरो कप 2021 है ये इटली के द्वारा जीता गया है। हाल ही में किसने कोपा अमेरिका जीता है? अर्जेंटीना और उप विजेता ब्राजील हो जाएगा। फीफा फुटबॉल विश्व कप 2022 का आयोजन है वो कतर के अंदर किया जाएगा। फीफा फुटबॉल विश्व कप 2022 का आयोजन कतर हो जाएगा। हाल ही में किस भारतीय फुटबॉलर का निधन हो गया है? तो फुटबॉलर फोर्टुनेटो फ्रैंको का निधन हुआ है। और अगला क्वेश्चन हो जाएगा कि अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस है ये 8 सितंबर को मनाया जाता है कि व्यक्तियों, समुदाय और समाजों के लिए साक्षरता के महत्व और अधिक साक्षर समाजों के लिए गहन प्रयासों की आवश्यकता के बारे में जागरूकता फैलाई। लोगों द्वारा समानता के सामना किए जाने वाले साहित्यिक मुद्दों के बारे में दुनिया में जागरूकता बढ़ाना और सभी लोगों के लिए साक्षरता बढ़ाने में मदद करने वाले अभियानों को समर्थन करना भी आवश्यक है। और कुछ इम्पोर्टेंट डे की बात करें तो विश्व साक्षरता दिवस 8 सितंबर हो जाएगा। विश्व हिंदी दिवस है ये 10 जनवरी को मनाया जाता है। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 28 फरवरी को मनाया जाता है। राष्ट्रीय रक्षा दिवस है 3 मार्च को हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस है 12 मई को मनाया जाता है और विश्व शौचालय दिवस है वो 19 नवंबर को मनाया जाता है। और अगला क्वेश्चन हो जाएगा कि किस पूर्व ऑस्ट्रेलियाई तेज गेंदबाज जो कि पुडुचेरी के गेंदबाज कोच नियुक्त किया गया है? तो ये शॉन टेट को किया गया है, जो कि ऑस्ट्रेलिया के पूर्व तेज गेंदबाज थे, जिन्हें हाल ही में पुदुचेरी के गेंदबाजी कोच नियुक्त किया गया है। शॉन टेट हो जाएगा। ऑस्ट्रेलिया के पूर्व तेज गेंदबाज शॉन टेट को पुडुचेरी क्रिकेट टीम का गेंदबाजी कोच नियुक्त किया गया है। क्रिकेट एसोसिएशन ऑफ पुडुचेरी के टेट एक कोचिंग टीम में शामिल हैं, जिसमें मुख्य कोच दिशांत याग्निक और manager strength conditioning coach Kalpendra Jha शामिल हैं। और बात करें भारतीय महिला क्रिकेट टीम के कोच कौन है, तो भारतीय महिला क्रिकेट टीम के कोच रमेश पवार हो जाएंगे। Player of the month award जुलाई के लिए किसे चुना गया, तो player of the month award जुलाई के अंदर साकिब अल हसन और महिला के अंदर स्टेफनी टेलर हो जाएगा। डोपिंग पाने वाली महिला पहली महिला खिलाड़ी है अंचुला राव हो जाएगा, डोपिंग पाने वाली पहली महिला खिलाड़ी। हाल ही में किस भारतीय क्रिकेटर का निधन हो गया, तो यशपाल शर्मा हो जाएगा। और लास्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने कितने शिक्षकों को वर्ष 2021 का राष्ट्रीय शिक्षक सम्मान दिया है, तो वर्ष 2021 के अंदर जो राष्ट्रीय शिक्षक सम्मान है ये सम्मानित शिक्षकों को दिया गया है। हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने देश के सम्मानित शिक्षकों को वर्ष 2021 के शिक्षक सम्मान नेशनल टीचर्स अवार्ड 2021 से सम्मानित किया है। इन सैनिक शिक्षकों में महाराष्ट्र, तेलंगाना, असम, आंध्र प्रदेश, सिक्किम, तमिलनाडु, ओडिशा, गुजरात, बिहार, राजस्थान और उत्तर प्रदेश के दो दो शिक्षक शामिल हैं। और वर्ष 2021 के पुरस्कार पाने वालों में टोटल महिलाओं की संख्या कितनी है, तो महिलाओं की संख्या 9 हो जाएगी। तो इस वीडियो के अंदर इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक करना, चैनल पर आप न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद।